Hi everyone, welcome back to my channel. तो अभी की जो वीडियो है आप लोगों ने ऑब्वियसली देख लिया होगा थंबनेल, बट मैं फिर भी बता देती हूँ। अभी रिसेंटली बिग बॉस में एक टास्क हुआ था जिसमें कि सबको अदर कंटेस्टेंट्स को रोस्ट करना था और हमारे एल्विश तो ही is a master in roasting, सबको ही पता है ये चीज़। तो उसका आज का है जो मेरा रिएक्शन वीडियो है उसी की एक क्लिप है, I think four five minutes five minutes की है। तो आज हम लोग उस पर रिएक्शन वीडियो देखने वाले हैं। I know आप लोगों ने देख लिया होगा, बट मेरे साथ एक और बार देख लो, मज़ा आएगा देखने में, क्योंकि मैंने नहीं देखा था, क्योंकि मुझे इस पर रिएक्शन वीडियो बनानी थी तो मैंने नहीं देखा। मैंने I think किसी का किसी का नहीं देखा, मैंने किसी का भी नहीं देखा। और अ, <clears throat> हाँ, मैंने वो देखा था जिसमें कि सब लोग प्रिपेयर कर रहे होते कि ऐसा बोलेंगे ऐसा बोलेंगे, बट मैंने जो मेन जब आया था ना, मैंने वो चीज़ नहीं देखी क्योंकि मुझे आप लोगों के लिए उसमें रिएक्शन वीडियो बनानी थी। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए आए हो then do subscribe to my channel which is Kirti Chand. और वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना। और जाके एल्विश को बहुत सारे वोट्स करो फटाफट जाके, अब तो मल्टीपल वोट्स हो गए हैं। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं, let's play.
Everyone's excited.
Good afternoon everybody.
Good afternoon, Elvish.
Good afternoon.
Welcome to my roast. और सबसे पहले मैं बेबिका जी को कुछ बोलना
<laughs>
Yes, please.
चाहूँगा। तो बेबिका जी इतनी नेगेटिव हैं कि कभी कभी इस घर में रियल नेगेटिव एनर्जीज भी आए तो वो भी एक बारी को डर जाएँगे कि यार इस घर में कुछ तो नेगेटिव है, कुछ तो नेगेटिव है।
अरे यार।
बेबिका जी इतनी बड़ी फेस रीडर हैं,
Nice.
हाँ।
बहुत ज्ञान है उनको इन चीज़ों का कि लोगों के चेहरे पढ़ती है, उनके बारे में चीज़ें बताती हैं। पर मुझे कभी-कभी ऐसा लगता है कि अपना चेहरा उन्होंने नहीं पढ़ा, क्योंकि वो कंफ्यूज हो जाती होंगी कि अपना कौन सा चेहरा पढ़ूं, बुरे वाला या बहुत बुरे वाला।
आईने में बहुत बुरे वाला।
बेबिका इतनी बड़ी झूठी है कि
बहुत बुरे वाला।
ओ
अगर उससे आप टॉप थ्री कंटेस्टेंट का नाम पूछेंगे तो वो अपना भी नाम इंक्लूड करेंगे।
<laughs>
बेबिका इतनी डम है कि कभी-कभी मुझे लगता है कि इनकी पॉजिटिविटी के साथ इनकी डिग्री भी नकली है।
हाँ।
Oh.
कुछ भी।
बेबिका के हिसाब से घर में दो इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो वो करती हैं, एक डांस और दूसरा नॉइज पोल्यूशन।
हम्म।
I agree.
या अभिषेक जी, Coming to my brother, my friend Abhishek एक बात को इतना ज्यादा रिपीट करता है
हाँ जी। Yes bro.
हम्म।
भाई, उतनी बारी तो टीवी वाले सूर्यवंशम भी रिपीट पे नहीं चलाते।
ये अच्छा था।
अभिषेक में इतना ओवर कॉन्फिडेंस है कि अगर बाहर से भी शो को देख रहा होता और कहता यार डिजर्विंग तो मैं था, ट्रॉफी से क्यों दे दी।
<laughs> ये सही बोले बिल्कुल।
अभिषेक की फिनाले से दो दिन पहले बिना किसी रीजन खराब हो गई, भाई रुक तो जाता फिनाले तक, मैं तुझे रीजन भी दे देता।
ओ।
अभिषेक ने बाहर लाइफ में बहुत सारी चीजें करी हैं, वो यूट्यूबर हैं, इंस्टाग्रामर हैं, किसी का भाई है, किसी का बेटा है, और अब तो बिग बॉस OTT सीजन 2 का रनर अप भी है।
हाँ।
ओ बाप रे,
कमिंग टू पूजा जी,
जी।
मेन आपका, पूजा जी घर में इतना काम करती हैं, बहुत मेहनत करती हैं, कभी वॉशरूम करती हैं और छोटी-छोटी चीजें जो कि दिखता भी है। वो ऐसा इसलिए नहीं करती कि उन्हें वो अच्छा लगता है, वो ऐसा इसलिए करती है क्योंकि, क्योंकि उनको पता है कि एल्विश के घर में बहुओं से इतना काम कराते हैं।
अरे बाप रे,
वाह, क्या पॉइंट।
क्या खंजर।
हाँ,
नेक्स्ट लेवल।
फ्लर्ट हो गया।
फ्लर्ट गेम स्ट्रांग।
अब मिक्स है भाई। अगर पूजा जी से पूछा जाए कि घर में आपका गुस्सा कौन कंट्रोल कर सकता है, अभिषेक, एल्विश, बेबिका या मनीषा, तो उनका जवाब बिल्कुल सेम ही होगा। वो बोलेंगी ऑब्वियसली मेरी निकोटीन वाली च्युइंग गम्स,
हम्म।
चूना चूना चूना।
चूना, निकोटीन वाला चूना। हाँ, लास्ट है, ये रोस्ट नहीं है बट कुछ है जो मैं बोलना चाहता हूँ। यहाँ इस घर में बहुत लोगों को आपसे बहुत सारे सवाल हैं, वो खुल के नहीं पूछ पाते, बहुत दिल के सवाल हैं, कुछ वैसे सवाल हैं। तो आज मैं अपने दिल की एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ आपसे पूछना चाहता हूँ।
ये क्या था, ये समझ नहीं आया मुझे। गाइस कमेंट्स में बताना इसका क्या पूछा है इन्होंने।
उसके बाद आती है हमारी Manisha ji. Manisha ji my, uh, favourite. Last में, जैसे हमारी बॉडी में बहुत सारी चीज़ें ज़रूरी होती हैं, आँख, कान, नाक, हाथ, पैर, जिनके बिना बॉडी अधूरी है, वैसे मुझे लगता है मनीषा के अगर कान काट दिए जाएं तो भी उसकी बॉडी पूरी रहेगी, क्योंकि उसे सुनना तो तब भी नहीं पसंद और ना वो।
वाओ।
हम्म, मनीषा को दूसरों की चीज़ें बहुत अच्छी लगती हैं, उनको पता है कि वो उसे नहीं मिलेंगी। उसमें बहुत सारी चीज़ें आती हैं, जैसे कि खाना, कोई सामान, मैं या बिग बॉस की ट्रॉफी। और बिग बॉस की ट्रॉफी आपको मिल जाएगी, मैं दूंगा आपको 2 मिनट के लिए दिखाने को।
हाँ हाँ। हम्म। वाओ, बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ, उसके बाद हाँ, मैं बहुत खुश हुआ था कि मनीषा टॉप 5 में आई। मैं बहुत दिल से खुश हुआ, इसलिए नहीं कि वो डिजर्विंग है, इसलिए कि कोई है जो मुझे चाय बना के पिला रहा है।
वाओ, सेवाधारी।
ओह।
मनीषा इतनी सेल्फ ऑब्सेस्ड है, उतना तो अभिषेक अपने फॉलोअर से भी नहीं है।
वाह।
और जाते जाते मैं ये बोलना चाहूँगा कि जैसे सबको मैंने रोस्ट करा, तो एक रोस्टर का फ़र्ज़ भी बनता है कि वो अपने आप को भी रोस्ट करे। तो मैंने 3 लाइनें अपने ऊपर भी लिखी हैं कि मैं अपने आप को भी रोस्ट करूं कि Elvish Yadav is सो देसी कि वो अपनी वाइफ को बीच पे भी सूट सलवार पहनाएगा,
हम्म।
बीच पे
बीच पे। Elvish Yadav बिग बॉस के घर में इतना इंडल्ज हो चुका है कि वो बेड में भी वाइल्ड नहीं वाइल्ड कार्ड होगा। Elvish Yadav.
अच्छा इतना ही था, नाइस। ये <laughs> जो खुद को भी रोस्ट करा ना वो भी बहुत तगड़ा था। <coughs> हम्म।
मज़ा आया मेरे को इसमें भी। और थर्ड पॉइंट कट गया बस, बट कोई बात नहीं। बाकी जो अभिषेक के लिए जो इन्होंने बोले थे वन लाइनर्स जो बोले कि रनर अप वाला, वो मतलब वो तो होने ही वाला है, क्योंकि मुझे लगता है कि इस पे भी बहुत सारे फ़ैन पेजेस हैं जो एडिट कर देंगे, क्योंकि एक्चुअली एल्विश जीतने वाला है और रनर अप अभिषेक ही होने वाला है। तो ये सबने एल्विश ने अपने दिमाग में कैलकुलेट तो कर ही लिया है, इसलिए भी उन्होंने ये लाइन बोली उनको। और मुझे अभिषेक का फेस एक्सप्रेशंस देख के भी लग रहा था कि कहीं ना कहीं वो इस चीज़ को एक्सेप्ट अप कर रहे हैं। और अब धीरे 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 सबके दिल की धड़कनें भी बढ़ रही है, क्योंकि ऑब्वियसली अब कल फिनाले है बिग बॉस का, तो हर किसी को पता है, हम बाहर है तो हमें पता है कि किसके ज़्यादा चांसेस है जीतने के, बट वो लोग अंदर है तो उनको अभी नहीं पता। बट कहीं ना कहीं उनको हिंट तो दे ही रहे हैं जो जो गेस्ट जा रहे हैं घर में। जैसे अनुनय सूद गए थे तो उन्होंने भी बोला था कि बाहर तो सिस्टम ही सिस्टम हो रखा है, तो कहीं ना कहीं अभिषेक इज़ वेरी स्मार्ट, उनको पता है कि हाँ ये एक तरीके से एक हिंट ही है, और बाकी सबके लिए भी। और पूजा जी का एक उन्होंने कुछ तो क्वेश्चन किया यार, वो मुझे समझ में नहीं आया, तो आप लोग ना मुझे प्लीज़ कमेंट्स में बताना कि उन्होंने एल्विश ने जो एंड में बोला था कि मुझे आपसे एक चीज़ पूछनी है, तो उन्होंने ऐसा क्या पूछा कि वो पूरा म्यूट कर रखा था, और फिर पूजा जी ने भी कुछ तो उसका आंसर दिया, वो भी म्यूट कर रखा था, तो मेरे पल्ले नहीं पड़ा। तो प्लीज़ मेरे को क्लियर करने के लिए मेरे को कमेंट्स में बताना। और बेबिका का सबसे मस्त था जो बेबिका का बोला था कि कोई भी नेगेटिव एनर्जी अगर घर में आएगी तो वो पहले यही सोचेगी कि इस घर में ऑलरेडी कुछ ना कुछ नेगेटिव है, क्योंकि बेबिका इज़ सो नेगेटिव, उनका वो ना अच्छी चीज़ नहीं देखती कभी भी, शी इज़ सो नेगेटिव, चौबीस घंटे उनको ना लड़ना होता। हमने शुरू से लेकर एंड तक मैंने देखा था, लड़ती रहती थी, लड़ती रहती थी, और एंड तक वो ऐसी ही रही हैं। तो मेरे को बहुत अच्छा लगा, मज़ा आया ये रोस्टिंग वीडियो में। बाकी सबका तो नहीं देखा, इतना इंपॉर्टेंट भी नहीं है, एल्विश का देखना ज़रूरी था। तो बस आज की वीडियो इतनी है, और अगर आपको अच्छी लगी वीडियो तो वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट्स करना, शेयर करना, और अगर मेरे चैनल पे नए आए हो then do subscribe to my channel which is Kirti Chand, और मैं आपको मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care, जय श्री राम।